गाइस तो मैं आ गया हूँ वापस से आपके लिए यूट्यूब के कुछ और नए अपडेट्स को लेकर। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और जानते हैं उन नए अपडेट्स के बारे में। तो जो पहला अपडेट है वो है यूट्यूब एप्लीकेशन के वॉच पेज को लेकर। तो अब अगर आप लोग जो है यूट्यूब के ऊपर किसी की वीडियो को देखेंगे तो वो जो पेज है ना, वो आपको एक नए लुक में, एक नए डिज़ाइन के साथ देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपको वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन देखने को मिलेगा कुछ इस तरीके से, जहाँ पे आपको किसी भी यूज़र का एक रैंडम कमेंट यहाँ पे देखने को मिल सकता है। और यहाँ पे अगर आप लोग क्लिक करोगे तो उसके बाद आपको उस वीडियो के सारे कमेंट देखने को मिलेंगे और यहाँ से आप कमेंट भी कर सकते हो या फिर कमेंट को लाइक भी कर सकते हो या फिर जो दूसरे ऑप्शन आते हैं उनका भी यूज़ आप लोग कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप वीडियो के नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको जो सजेशन पेज होता है वहाँ पे अब आपको जो है बड़े बड़े थंबनेल देखने को मिलेंगे और बड़े बड़े टाइटल के साथ, जो कि व्यूअर को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट करेंगे। और पहले जो है यहाँ पे छोटे छोटे से थंबनेल आते थे, छोटे से टाइटल आते थे जो कि व्यूअर को दिखाई नहीं देते थे सही से। लेकिन यहाँ पे इस अपडेट के आने के बाद जो थंबनेल होंगे सजेशन वाले वो काफ़ी बड़े हो जाएंगे, टाइटल भी काफ़ी बड़े हो जाएंगे, जो कि व्यूअर को आसानी से दिखाई देंगे और व्यूअर जो है इन पर क्लिक करके दूसरी वीडियो को आसानी से देख सकता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है यहाँ पे। और यहीं पे जो है आपको अब जो है यूट्यूब मिक्स की जो प्लेलिस्ट होती है वो भी आपको देखने को मिलेगी। फिलहाल मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बना रखी है, अगर आपने नहीं देखी है तो वीडियो को देख लेना, आई कार्ड में आपको जो है लिंक दे दूंगा। तो ये जो मिक्स का ऑप्शन है, तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे क्लिक करते ही जिस व्यूअर की आप वीडियो देख रहे हैं ना, तो उसी की ये यूट्यूब ऑटोमेटिकली एक प्लेलिस्ट बना देता है। तो यहाँ पे क्लिक करके आप जो है उस व्यूअर की दूसरी वीडियो को भी देख सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और इसके अलावा यहाँ पे एक और अपडेट है कि इसी पेज पे आपको कम्युनिटी टैब की पोस्ट भी देखने को मिलेगी। जैसे कि किसी ने अगर कम्युनिटी टैब में कोई पिक्चर शेयर की है, वोटिंग कराई है, तो वो आपको इसी पेज पे देखने को मिलेगी। तो यहाँ से आप जो है उनके कम्युनिटी टैब की पोस्ट पे लाइक कर सकते हैं या फिर वोट कर सकते हैं और इस तरीके के दूसरे ऑप्शन भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। और कुछ नए ऑप्शन यहाँ पे और भी ऐड होने वाले हैं, इसके अलावा कुछ नए फिल्टर भी ऐड होने वाले हैं जो कि आपको यहाँ पे जल्दी देखने को मिलेंगे। दूसरा अपडेट है Bulk Upload का। तो यूट्यूब स्टूडियो से अगर आप लोग वीडियो अपलोड करते हो तो यहाँ पे अब जो है आप लोग एक ही टाइम में एक से ज़्यादा वीडियो अपलोड कर सकते हो। पहले ऐसा नहीं होता था, पहले आप जो है एक ही टाइम में सिर्फ एक ही वीडियो अपलोड कर पाते थे, बट अभी जो है यूट्यूब स्टूडियो में, मतलब नए वाले यूट्यूब स्टूडियो में अब जो है आप एक से ज़्यादा वीडियो एक ही टाइम में अपलोड कर सकते हो। जैसे कि दो तीन चार पाँच छः वीडियो अगर आपको जरूरत पड़ती है तो आप एक साथ ही अपलोड कर सकते हो। टोटल यहाँ पे मैक्सिमम पंद्रह वीडियो आप जो है एक बार में अपलोड कर सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आपको जरूरत पड़ती है तो आप इस फीचर का यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा अपडेट है। इसके अलावा जो तीसरा अपडेट है वो है CopyRite Claim Revenue Share को लेकर। तो अब अगर आपके किसी वीडियो पे CopyRite Claim आता है और आपका चैनल मोनेटाइज है, आपकी वीडियो मोनेटाइज है, तो उस वीडियो में जिस वीडियो में आपका क्लेम आया है उससे आपका कितना रेवेन्यू शेयर हो रहा है वो अब आपको देखने को मिलेगा आपके यूट्यूब स्टूडियो के जो रेवेन्यू का सेक्शन होता है, जो एस्टिमेटेड का सेक्शन होता है, वहाँ पे आपको यूट्यूब दिखाएगा कि आपकी इस वीडियो से कितना रेवेन्यू शेयर हो रहा है। और वहीं पे अगर आपके पास खुद की कंटेंट आईडी है और आपका कोई कंटेंट कॉपी कर लेता है और उस पर क्लेम आता है, तो ऐसे में दूसरे पर्सन से आपको कितना अर्निंग मिल रहा है या कितना रेवेन्यू शेयर मिल रहा है वो आपके यूट्यूब के एनालिटिक्स में आपको देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छा यहाँ पे है। चौथा अपडेट है Reaction Video बनाने वालों के लिए। तो यहाँ पे जो Reaction Video बनाते हैं उनको थोड़ी सी छूट यूट्यूब ने दे दी है। तो यहाँ पे यूट्यूब के ऊपर जो डेंजरस चैलेंजेस होते हैं जो कि एज रिस्ट्रिक्शन में आते हैं, वो वीडियो अगर रिएक्शन वाले एजुकेशन के लिए या फिर साइंस पर्पस के लिए या फिर डॉक्यूमेंट्री के लिए यूज़ करते हैं तो ऐसे में जो है यूट्यूब उनके वीडियो के ऊपर एज रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाएगा और साथ में उनकी जो वीडियो है वो भी मोनिटाइज करेगा। लेकिन यहाँ पे जो रिएक्शन करने वाले हैं उनको अपने डिस्क्रिप्शन के अंदर एक डिस्क्लेमर डालना होगा, तभी जो है उनकी वो वीडियो मोनेटाइज होगी। तो ये काफ़ी अच्छा अपडेट है यहाँ पे। और इसके अलावा जो पांचवा और आखिरी अपडेट है वो एक Expariment है। तो ये जो Expariment है वो यूएसए के अंदर चल रहा है। तो इसमें क्या होगा कि ये जो अपडेट होगा इसमें जो व्यूअर है वो अगर किसी भी टॉपिक के ऊपर वीडियो देख रहा है तो सिमिलर टॉपिक के ऊपर उसको वो वीडियो देखने को मिलेगी। जैसे कि मान लो कोई व्यूअर किसी फ़ोन का वीडियो देख रहा है, जिस फ़ोन का वो वीडियो देख रहा है ना, तो सेम उसी फ़ोन के जो वीडियोस होंगे वो उसको सजेशन में या फिर होम स्क्रीन पे देखने को मिलेंगे। और इसी तरीके से अगर वो किसी भी टॉपिक के ऊपर वीडियो देख रहा है तो सेम उसको जो है उसी टॉपिक के ऊपर दूसरी वीडियो सजेशन में और होम स्क्रीन पे देखने को मिलेगी। तो इस तरीके का कुछ नया अपडेट आने वाला है जो कि व्यूअर को क्रिएटर के साथ बहुत ही ज़्यादा एंगेज रखेगा। और इस तरीके का कोई भी अपडेट आता है तो वो व्यूअर के लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है। जो अच्छे क्रिएटर्स होंगे उनको काफ़ी ज़्यादा वैल्यू मिलने वाली है। तो आई होप देखते हैं कि कब तक हमें भी ये अपडेट मिलता है। फिलहाल तो अभी टेस्टिंग में चल रहा है, इंडिया के अंदर भी जल्दी ही आ जाएगा। तो ये थे यूट्यूब के इस हफ्ते के नए अपडेट्स और आई होप गाइस कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब करना मत भूलना और अपना ख्याल रखना, घर में रहना, सुरक्षित रहना और अपनों का भी ख्याल रखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।